नमस्कार साथियों, मैं डोक्टर दिलेप सारन, प्राकरती चिकिसाल है, बापुनगर जैपुर से, आज मैं देनिक जियोन में योग परणयाम का महतु है, और देनिक जियोन में योग करने के लिए आपके पास आसपास कोई विवस्ता नहीं है, तो आप इस वीडियो को देखें, योगा का परणयाम का अभ्यास कर सकते हैं, तो देनिक जियोन में योग का क्या महतु है, शारीरिक मानशिक अध्यात्मिक तीनों रोक से योग अपने को सवस्त रख सकता है, आपकी सरीर की इमनिटी पाउर है, उसको डवलप कर सकता है, आपको आने वाली बिमार योग से बचा सकता है, योग के माध्यम से परणयाम के माध्यम से आप बिलकुल स्वस्त रह सकते हो, योग औरपनयाम के जैसे माहरशी पातंजली ने योग की परिवासा दीए है, योगे चित्-वर्ति-नि campaign रोकते हैं, अपने इंद्रियों को वस्म करता पूरे कंट्र главное करना अपने मन पर राज करना उसको करते हैं योग तो योग से आज आप सरीर को सुद कर सकते हैं आपको मन को सुद कर सकते हैं विचारों को सुद कर सकते हैं योग और पर्णयाम के द्वारा इसलिए योग और पर्णयाम का ब्यास इस वीडियो को देखे आप पूरा योग का अभ्यास कर सकते हैं, पढ़नेयम का अभ्यास कर सकते हैं, किस परकार योग और पढ़नेयम का अभ्यास करना चाहिए, कौन कौन सी डिजीज में, कौन सा आसन नहीं करना चाहिए, ये भी मैं आप आपको बीच बीच में बताता रहूँगा, और योग की सारी जितनी किरियाए हैं वो कराऊंगा कितने समय आपको योग करना चाहिए पढ़नेयम करना चाहिए योग सुबह और साम दोनु समय कभी भी कर लेते हैं तो आपको 5-6 बजे योगा अब्यास आपको करना चाहिए जितनी भी अक्सरसाइज है वो सारी अक्सरसाइज आप कर सकते हों खाना खाने के साड़े तीन गंटे बाद आप योगा पढ़नेयम का अब्यास जरूर करें तो शाम को यदि योगा अब्यास करते हैं तो आज इस वीडियो को देखें, योग का अभ्यास करें, सबसे पहले योग का अभ्यास करते समय कमर और गर्दन को सीधा रखें, सबसे पहले आप सुकासन, सिधासन और पदमासन या वजरासन, ये सुकासन की स्थिती हैं, एक पैर उपर रखां, ये सिधासन, शिधी प्राप् पर रखते हैं यह गए वजरासन तो आप कोई भी आसन में बैठके योगा अब्यास कर सकते हैं इस आसन का नाम है वजरासन इसमें भी आप योगा अब्यास कर सकते हैं जिस आसन में सहज आसान तरीके से बैठ सकते हैं उस आसन में बैठके योगा पर्णयाम का ब्यास करेंग सभए उसकी ध्यान रखें खाना का साढ़े तीन गंटे पहले क्वाने के बाद में योगा अब्यास करें और योगा ब्यास करते समय आप कोई भी ध्यान रखें तो योग औरक्सरसाइज में फरखerie योग का ब्यास करते समय पूरा स्वांसों का ध्यान रखेंगे जो भी किरिया होगी वो स्वांसों के साथ करेंगे तो सबसे पहले वजरासन, सुकासन, सिदासन, पदमासन मैं आराम से बैठते वे सबसे पहले तीन बार ओमकार का उचारण करेंगे ओमकार का उचान प्रातना ये धरम के साथ महत जोड़िए आपके सरीर की आंत्रिक सुद्धी के लिए ओमकार का उचान मैं यहां करके बताऊंगा जिस परकार पहले गहरा स्वांस लेते वे ओमकार का उचान करेंगे ओमकार का उचान कैसे करेंगे गहरा स्वांस लेजिए आंखे बन कमर गर्दन सीधा एक बार फिर से कि एक रम और है कि है कि सबसे पहले तीन बार ओमकार का उचान किया ओमकार का उचान यहां सरीर के आंत्रिक सुद्धी के लिए ओमकार का उचान करेंगे ओमकार का उचान करते हैं आकार का उचान करते हैं और मैंकार का उचान करते हैं आकार के उचान्ट से अपने नाभी के इंदर के पास में मनी Kelli अगनी सबस्टा आदिस रिख करق के इनाद Spread मयकार कब आप displays आदिसे विग्लेंड के लिए मैं कार का उचान्ट भहुती बढ़िया है तो सबसे पहले गर्दन की गिर्वा सक्ति विकास्त किरिया, सुक्सम योगी किरिया के द्वारा करेंगे, सबसे पहले गर्दन को स्वांस बरते उपर ले जाएंगे, स्वांस बरते उपर, स्वांस बरते उपर, स्वांस बरते उपर, स्वांस बरते उपर, स्वांस बरते भी लैफ्ट करने पढ़ेंगे सामने स्वास सोडेंगे यह भी तीन बार किरिया करेंगे दीरे धीरे बढ़ाते वे पांच बार संुट करेंगे तीसरी किरिया गर्धन की जिनको सर्वाइकल स्पॉर्ड persec़ी यह नहीं करें जिनको थाइराइड हैं वो किरिया जुरूर करें गर्दन को रोटेट करना है बोल की तरह लुड़काना है गर्दन को और तीन बार अपोजिट साइड को भी कर देना है तीन तीन बार कम से कम करें और धीरे धीरे बढ़ाते हुए पांच बार का अभ्यास हर असन का अभ्यास पांच बार जरूर करें उसके बाद में क्या करेंगे वजरासन सुकासन पैरों को सीधा कर दीजिए कमर गर्दन सीधा रखते हुए हातों को थाइस के पास में रखें तो कमर सीधा रखें कोनिया सीधे रखेंगे कमर सीधा रखेंगे पैरों को आगे पीछे ले जाएं पूरा आगे पीछे पैरों को रिलाक्स करेंगे आगे पीछे ले जाएंगे और रोटेट भी गुमा दीजिए अपोजिट फिर पैरों को थोड़ा साथ रिलाक्स करते वे गुटनों को प्रेस क करें एडियां उठा दीजिए और रिलाक्स कर दीजिए उठाइए और 10 सेकिंड दस किनें तब तक रुकें 12345678910 यह आप उसके बाद में आपको बटरफलाई करनी है बटरफलाई दोनों पंजों की गरीब बना लीजिए यह गरीब बना ली और उपर नीचे पूरा डॉके किसी परकार की प्रोब्लम होती है और लेडीज के जित्ती बी गाइनूलोजिस्ट प्रोब्लम होती उसके लिए भी बटरफलाई बहुत पी च्योडी हो पीर हो उसके लिए भीएई सबसे पहले एडी और पंजों को मिला लीजिए एडी पंजी मिलाते वे दोनों आतों को थाईस की पास में रखें स्वांस बरते वे क्या करेंगे कंदों को उपर ले जाएंगे स्वांस बरते वे पांस से दस बार उपर नीचे स्वांस बरते वे उपर स्वांस बरते वे नीचे हर किरिया को योग का मतलब स्वांसों के साथ करना है रिलाक्स उसके बाद में क्या करेंगे कंदों को उपर ले जाएंगे पीछे खेंज दीजिए और रिलाक्स कर दीजिए ये आपका सर्वाइकल स्पॉंडोलाइटेस सोल्डर्स के लिए बहुत बढ़िया किरिया है दोनों हातों कलाई कफ योंग करें इसकलाई को अब डाओं अंगुलियों में फासला कि मूठ्ध्या बंद करें है और कफ कबाई को रोटे ये भी अभ्यास कर लिजिए अपर जीट जिनको हातों में आम जितने को, जिनको कंदों की चरवी कम करनी है, हाथों की चरवी कम करनी है, वो गोल गुमादीजिए, मुठ्याँ खोलें, बंद करें, और कोईनी सक्ति विकासक किरिया, स्वांस के साथ बहार छोड़ेंगे रिलाक्स अगली किर्या दोना आतों को कंदों पर रखेंगे और आगे मिलाए मिलाते वे स्वांस बरते वे पीछे ले जाएं स्वांस बरते वे स्वांस बरते वे आगे स्वांस बरते वे पीछे स्वांस बरते वे पीछे स्वांस बरते वे पीछे स्वांस बरते वे पीछे स्वांस बरते वे आगे कंदों को रोटेट एक कम से कम तीन से पांस बार इसका ब्यास तेरा पोजिट भी कर लिजिए स्वांस बरते वी उपर ले जाएं स्वांस उड़ते वे आगे स्वांस बरते वी उपर स्वांस उड़ते वे आगे रिलाक्स अगली किरिया दोना आतों की ग्रीप बनाईएं अपोजिट करते वे ताडासन की किरिया करेंगे स्वास बरते वे दोनों आतों को उपर क्यों ले जाएं खीचिये पैरों को बिठा दीजिए एडिया उठाईए निश्चित बिंदू पर सामने देखते वे 10 सेकिन रुकने का अभ्यास करें रुकिये स्वास सोटे वे रिलाक्स अगला अर्द कटी चक्रासन दोनों आतों को कमर पर रखें कमर पर इस परकार अंगुठा आगे रखें अंगुलिया पीछे कमर के पीछे बाग को ये कोरोना के लिए भी बहुत पड़िया अपने चेस्ट के लिए बढ़िया जिनको सर्वाईक्ल है वो आंखे खुली रखें बंद नहीं करें देखे पेछे जितना पेछे ले जा सकते हैं दीरे दीरे ले जाने का अभ्यास स्वांस बरते उपर स्वांस सोटे वी नीचे अगली किरिया उसके अपोजिट स्वांस बरते उपर स्वांस सोटे आगे मैंन करते वे अपना फोरेट ललाट गुटनों से छुआ दिजे कमर दर दुआड़े यह किरिया नहीं करें हाट हाई भी पियाड़े भी नहीं करें स्वांस बरते उपार रिलाक्स एक किरिया दोनों आतों की गरीब बनाते हुए उपार ले जाए और राइट साइड के और बेंड कर दीजिए रुकने का ब्यास स्वांस बरते उपार अपोजीट स्वांस बरते उपार रिलाक्स हर किरिया को दो से तीन बार इस किरिया का ब्यास करना है अब क्या करेंगे परिवर्तन तिरकोन आसन राइट पेर को थोड़ा से डाइरेक्शन चैन स्वांस बरते उपार गर्दन को सामने देखिए उपरवड़ा हाद सीधा श्वांस वरते उपआर पैर का डाइरेक्षिन चैने करते वे क्यों सब्यते उपआर रिलाक्स के परिवर्तन तिर्कौन आसन फिर से अच्वांस वरते दोना आतंग उप कर पर गरदन को घुमाते उपर आकास के और देखिए रुकिये कि स्वांस वड़ते परब आप पोजीद स्वांस ओड़ते वह में पर लाक्स का दोनों पैरों में समान पासला करेंगे कंदों के दूरियों के समान ठेपला गुटनों मुग दर्दवालों के लिए बढ़िया के लिए स्वांसपरते दोना आतों को सामने लाएंगे चेर पॉर्षन कुर्षियासन बैठ जाएए यह कॉंस्टिवेशन वालों के लिए बढ़िया जिनका पेट साप नहीं होता है उनके लिए बढ़िया कमर और थाइस की हिप्स की सेर्वी को कम करने के लिए रिलाक्स फिर पिंडली सक्तिव का सकीर्या कर लिजिए पंस पंस बार कर लिजिए रिलाक्स फिर आप बैठ जाएए पहले खड़ेओं के आसन करें फिर बैठ के आसन कर लिजिए बैठने के बाद में आसनों का ब्यास थोड़ा सा रिलाक्स कर ल तीन चार बार स्वांस लेजिए स्वांस छोड़ देजिए बैठ की जितने भी आसन करें जता है डाइब टी जवालों के लिए भूती बड़ी आसन है राम बार्न आसन माना जाता है कॉंस्टिवेशन रहती हैं उनके लिए बड़ी आसन राइट पर को गुटने कहां से रुकने का ब्यास स्वांस परते उपार रिलाक्स अपोजिट पैर से कर लिजिए अपोजिट आथ उपपर माथा गुटनों के लगा दीजिए सहस्ता से जबरदस्ति नहीं करेंगे दीरे दीरे आपके शरीर में परिवर्तन आएगा एक साथ नहीं आएगा फिर क्या राइट पैर को गुटने क्या से मोड़े वक्रासन अपोजिट हाथ उपपर यह डाइब तीज वाणों के लिए बढ़िया कि रिया कमर दर्द वाणों के लिए बढ़िया हराशन के बाद मा अपोजीत आपसन होता है उसका अपोजीत आपसन अपोजीत पैर से यह करें सोजाश परते उपढ़ ले जाएंगे स्वांस शोटे आगे बैंड करते हुए पैर का पंजा पकड़ें माथा गुटनों के लगा दीजिए ये अपने चेरों को सुंदर बनाने के लिए बहुत ही बढ़िया जिसको नाभी की प्रोब्लम रहते है उनके लिए बढ़िया कि दिया आगे बैंड करें कमर दर्द वाले स्वांस वरते उपार रिलाक्स वजरासन के अभ्यास वापीस वजरासन में आते वे दोनों पैरों पर खड़े हो जाए और दोनों आतों को पीछे कि और ले जाते वे उष्ट्रासन पूरे शरीर क्या करती उंट के बांती बना दीजिए अगली किरिया दोनों आतों मुठ्या मन करें नाभी के दाएं बाएं रखें और स्वांस वरते उपार स्वांस वरते वे मुठ्या खोल देंगे पैर सीधा करें गो मुकासन करेंगे राइट पैर को नीचे ले गए उस पैर को उपपर राइट हाथ उपपर ले जाएं दूसरा हाथ कमर पे पूरे गर्दन सामने रखें अस्त्मा एलर्जी साइनस हाइबी प्यानों के लिए बहुती बढ़िया किरिया गो मुकासन स्वांस वरते उपर रिलाक्स इसी टाइप पैर को चैंज कर दीजिए जो नीचे वाड़ा पैर है उपर आजएग उपर वाड़ा पैर नीचे हाथ भी चैंज कर दीजिए पीछे देखिए पीछे ग्रिप बना लिए जी अच्छी तरह आत की गर्दन सामने रखें कि अच्छा कि स्वांस परते उपर रिलाक्स तोड़ा से रिलाक्स कि दोनों पैरों में गैप करें परिवर्तन तिर्कोन आसन दोना आतों कंदों के समांतर कि स्वांस वर्टे उपर स्वांस वर्टे नीचे रिलाक्स तोना तों के जक्की संचालन कि रिया दस बार अपोजीट यह पेट की अनावस्त सर्वी को कम करने में साए एक डाइजेस्टन सिस्टेम के लिए बहुत बढ़िया जिनको जितना ज्यादा मोटा पाई उतना कि भूनमनासन दोनों पैरों का पंजाब करते वे अपनी मात्री वह में से नमन करें रिलाक्स फिर क्या करेंगे पेट के बल आसन करेंगे पेट के बल आसन पेट के बल लेड़ जाईए और मकर आसन में विश्राम करें एक पर एक अतेली अपना फोरेट लला टिकाते वे मकर आसन दोनों हातों को चैस्ट के दाये बायें रखें स्वांस वर्ते वे उपराईए स्वांस वर्ते वे नीचे एक बार फिर से यह अस्तमावालों के लिए फेपड़ों से समंदित कोई भी बिमारी उनके लिए बहुत बढ़िया कमर दर्द्वालों के लिए बढ़िया तीन बार इस आसन का अभ्यास किया उसके बाद में इसका विप्रीत आसन कमर दर्द्वाले एक एक पैर उठा लेजिए बाकी लोग दोनों पैरों को उठाईए थुड़ी टिका के रखें स्वांस चोटे वे नीचे एक बार फिर से उठाईए रुकने का व्यास स्वांस चोटे वे नीचे मकरासन में विश्राम दोनों आतों को सामने लाईए नोकासन की स्थिति में स्वांस बरते उठा दीजिए स्वांस चोटे वे नीचे मकरासन उसके बाद में पीठ के बल आसन करेंगे पीठ के बल आसनों का अभ्यास करेंगे पीठ के बल लेटते वे सबसे पहले पैरों का अभ्यास करेंगे पैरों का अभ्यास कमर दर दुआड़े एक एक से बाकी लोग दोनों पैरों से कर लीजिए स्वांस वरते उठाइए ये किरिया दस बार करेंगे दीरे देरे रख रहें इस्टाइग में पांत बार करेंगे फिर दीरे देरे दस बार कर लेजिए अगली किरिया उतान पादासन दोनों पैरों को एक पीट उपर उठाइए रूखिए दस सकीन रुखने का अभ्यास रिलाक्स हर आसन में दस सकीन रुखेंगे फिर पवन मुक्तासन राइट पैर को गुढ़ने कहां से मोड़ते वे पेट पर दवाईए पेट को खाली करते व रिलाक्स अपोजीट रिलाक्स दोनों पैरों को एक साथ कमर दर्दवाले पिछे गर्दन नहीं उठाए दबाईए बाकी लोग पिछे गर्दन उठा दीजिए रिलाक्स थोड़ासर रिलाक्स दोनों पैरों गुटने क्यां से मोड़े हैं शेत्तू बंद आसन करेंगे कमर का भाग उठा दीजिए कमर दर्दवालों के लिए बहुत ही बढ़िया किरिया एक बार और जो बच्चे होते हैं वो चक्राशन भी कर सकते हैं और एक एज की बाद में चक्राशन ही करना चाहिए जिनके हाट को हाई भी पी वाड़ों को चक्राशन नहीं करने चाहिए उसके बाद में दोनों पैरों को मोड़िये दोनों हाथों को कंदों को समानतर ले जाते हुए एक के साथ गुटने राइट साइड गरदन अपोजी साइड दो तीन चार पांच इसन का अब्यास भी पांच से दस बार करिए रिलाक्स बाद में क्या करेंगे लेटे लेटे साइक्लिंग करेंगे जिसको कमर में दर्थ हो एक एक पैर से ऐसे साइक्ल चला लेजिए जिनको मोटा पा कम करना है वो दोनों पैरों से ऐसे मिलाईए साइक्ल चला दीजिए अब पोजिट भी चलाईए बड़ा सा बड़ा सर्किल बनाईए बड़ा सा बड़ा जितना बड़ा बड़ा सकते हैं उतना बड़ा सर्किल बनाईए फिर रिलाक्स कर लिजिए 3-4 बार गहरा स्वांस लीजए और रोटे गुमा दीजए ये रोटे बी आप दस बार कर दीजए अब पोजित भी कर दीजए दस पर रिलैक्स फिर थोड़ा सा रिलैक्स करें हर आशन के बाद में थोड़ा सा रिलैक्स ज़रूरी है आशन के बाद में रिलैक्स से आपकी खर्च कीगी एनर्जी वापिस गरहन करते हैं रिलैक्स करते वे आप ताड़ासन करें स्वांस बरते वे शरीर को दो भागों मांटिये पैरों को खेंचिये नाभी को केंदर बिंदू सेंटर बिंदू मांते वे तोड़ा सा बोड़ी को रिलाक्स करें सितिल छोड़ें आँखे बन तीन चार बार गहरा स्वांस स्वांसों की गती बिलकुल सामाने इस्तिती में लंबा स्वांस लंबी आयू गहरा स्वांस गहरी नीन अपने आपको देखती वी, अपने आपको महसूस कराती वी, संपूर्ण सरीर को रिलाक्स करते वी, शितिल रिलाक्स ओल बोडी रिलाक्स कर दीजिए, शितिल छोड़ दीजिए, जितना आराम से कर सकते हैं इतनी देर हैं आपको चितिल तक पैरों कांगू उत्तों लेके सरे पके कंगों को देखें मेहसूस कराई झाये और धीरे धीरे रिलाक्स करतेए लग को संपूर्ण शार रिलाक्स होते वे जितिल होतेए एक बार पूर्ण ऐसरे सान करें गे अंधर न Wrong वजराशन शुकाशन जो आशन बताया उसम बैठे आंखे सहस्ता से बंद रखते वे पिन चार बार गहरा स्वांस लेने के बाद में कपाल भाती प्रणायम का अभ्यास करेंगे भाल बाल कपाल वाति का अभ्यास рассказыв सर्टक में तीमें तींस से 5 मिनिट करें। 3 जी जी बढ़रे वड़ाWhat 10 पंद्रा मिनिट का कपाल वाति का अभ्यास कि आप कर लेंगेए थोड़ा सा अनुलोंब्रों पर्नयाउम का अभ्यास यदि पूरा सही तरीके से का भी अभ्यास तोड़ा से जुरूर करें अनुलों मिलों पढ़ें हम जो है आपके शरीर की नश्च नाडियों में एस उद्रक्स को सुद करने में साइक रहता है स्वांस परते वी राइड अपोजिट सिस्वांस बहार जिससे बहार थोड़ा है उसी सिस्वांस अंदर यह अनुलों मिलों प्रणायम का भ्यास भी दिरे दिरे बढ़ा दीजिए और तीन से पांट दस मिनिट आप अभ्यास इसका जुरूर करें उसके बाद में ब्रहामरी प्रणायम दोनों हातों कांगूठों को कानों को बंद करते हुए शहस्ता स्यांखों पर रखें और मेंकार का उचान करेंगे अपने मस्तिशिक चांती के लिए मस्तिशिक में वाइब्रेशन होता है अपनी मेमोरी विल पाउर बढ़ती है वाइब्रेशन होता है अपनी मात्री वुमी जिसको मा कहता है उसको प्रणायम करते हुए धीरे धीरे आँखे पलके जुकाते हुए आँखे खोलेंगे ये वीडियो अच्छा लगें तो उसको लाइक सब्सक्राइब और शेव जरूर करें और उसको पूरा देखें योग का बयास योग का बयास परणयम का बयास जरूर करें आप अमेशल सवस्त रहेंगे हेल्थ रहेंगे नमस्कार जैहिन जै भारत